नमस्कार, मैं MahaVastu Acharya Deepika Jain आज आपके साथ में शेयर करने जा रही हूँ अपनी एक केस स्टडी जो कि एक महिला के बारे में है जिनका कई बार Miscarriage हो गया था और वह इस बात से बहुत परेशान थी। हमारे कुछ MahaVastu उपचारों के साथ में, जिसमें एक छोटी सी technique होती है Relocation की, कि उसी घर के सामान को Relocation कर दिया जाए, उस technique का मैंने यूज़ किया और यूज़ करने के साथ में जो महिला थी जिनका Miscarriage हो रहा था वह अपनी उस प्रॉब्लम से बाहर निकल पाई और कुछ ही समय में उनका जो ये प्रॉब्लम थी वो सॉल्व हो गई। केस क्या था, एक महिला मुझसे आकर मिली, उन्होंने मुझे बताया कि बार-बार Miscarriage हो जाता है जिसका डॉक्टर भी कोई कारण नहीं निकाल पा रहे हैं। डॉक्टर्स का कहना है कि इसका कोई कारण हमें मेडिकल में नहीं दिखाई दे रहा है कि किस कारण से बार-बार Miscarriage हो रहा है, लेकिन इस तरह का केस उनके पास साथ में लगभग 8 से 10 बार हो चुका था, जिससे वो बहुत परेशान थी और परेशान होकर मुझसे आकर मिली कि आप एक बार देख के बताइए क्या इसमें कुछ एस्ट्रोलॉजिकल या फिर Vastu का कोई उपाय ऐसा हो जिससे इस तरह की प्रॉब्लम ना हो। मैंने उनका घर लिया, घर का मैप बनाया, मैप बनाकर ग्रिड किया। ग्रिड करने के बाद में मैंने क्या देखा कि एक बच्चे के जन्म के लिए एक घर में जिस जिस चीज़ की आवश्यकता होती है वह सारी चीज़ें उनके यहाँ पर बिल्कुल ठीक अपनी जगह पर थी। उनका किचन भी सही दिशा में था, साउथ ईस्ट में, साउथ साउथ ईस्ट में उनका किचन बना हुआ था। ईस्ट नॉर्थ ईस्ट दिशा भी उनकी बिल्कुल ठीक थी, सारी चीज़ें ठीक थी। जो एक कमी थी वो कमी क्या थी कि उनका जो खुद का बेड लगा हुआ था, जिस रूम में वो सोती थी, जहाँ वो दंपत्ति सोते थे, उनका बेड लगा हुआ था, वह डिस्पोजल की दिशा में लगा हुआ था। तब मैंने क्या किया, मैंने उनके बेड को डिस्पोजल की दिशा से हटाकर उसके पास में ही जो दिशा आती है वेस्ट साउथ वेस्ट और वेस्ट, उसमें शिफ्ट करा दिया। उनका बेड शिफ्ट हो गया। मैंने कहा आप बेड शिफ्ट करा लीजिए, उसके कुछ दिनों बाद में फिर हम देखते हैं। लगभग 10 महीने बाद वही जो महिला थी उन्होंने एक प्यारी सी बेटी को जन्म दिया।
आपने देखा किस तरह से एक छोटा सा Relocation करने से जो महिला की समस्या थी वो पूरी तरह से सॉल्व हो गई। अगर आप इस तरह की और भी कोई केस स्टडी अपने किसी बात पर, किसी सब्जेक्ट पर मुझसे सुनना चाहते हैं, तब आप मुझे नीचे दिए गए डिस्क्रिप्शन पे लिख सकते हैं। आज के लिए इतना ही। नमस्कार।
हर घर होगा MahaVastu.